नमस्कार दोस्तों दोस्तों बात करते हैं आज उत्तर प्रदेश, यूपी और उसी के साथ साथ बात करेंगे बिहार की भी सबसे बड़ी महत्वपूर्ण और काम की खबरें, क्योंकि आज एक ही वीडियो में आपको डबल धमाका मिलने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि यूपी और बिहार की हर खबर से आप रूबरू हो सकें। चलिए शुरू करते हैं आज की सबसे पहली बड़ी खबर से। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा। पहली खबर निकल कर आ रही है, सऊदी अरब के मिशन दो हज़ार तीस में भारत सबसे अहम रिझाने के लिए दे रहा है फ्री वीजा। जी आप सबको बता देते हैं, अपनी अर्थव्यवस्था में तेल और गैस पर निर्भरता कम करने के लिए उसके लिए एक नई योजना शुरू करने जा रहा है वो सऊदी अरब। जी हाँ, उसका फोकस करने का सबसे बड़ा उद्देश्य है जो तेल और गैस की निर्भरता है उसको कम कर दिया जाएगा। इसके लिए उसने मिशन दो हज़ार तीस में अपनी पहली पसंद में भारतीयों को बताया है। तो वाकई में देखने को मिलेगा उसके लिए क्या होने वाला आगे के समय में। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर से। जी हाँ, वायरल वीडियो ने बढ़ाई के के पाठक की मुश्किलें, मुजफ्फरपुर में परिवाद दर्ज, चार मार्च को सुनवाई। जी हां, परिवाद में आरोप यह लगाया गया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपर मुख्य सचिव ने बयान दिया था, उसी क्रम में शिक्षकों को प्रताड़ित करने व उनकी प्रतिष्ठा हनन करने के उद्देश्य से अपशब्द का इस्तेमाल किया गया था, तो इसीलिए उनके ऊपर परिवाद दर्ज कर दिया गया। बाकी इसके बारे में क्या निर्णय आता है आगे आपको बता दिया जाएगा। चलिए बात करते हैं इसी के बाद अगली बड़ी खबर। अभी खत्म नहीं हुआ है महंगाई को काबू में लाने का काम, लेकिन जल्दबाजी बिगाड़ सकती है खेल। जी हां, शक्तिकांत दास ने ये बात कही है आर बी आई की मौद्रिक नीति समिति की हर दो माह पर होने वाली मीटिंग में, जिसमें छह फरवरी से आठ फरवरी को हुई थी, और इस मीटिंग में रेपो रेट के बारे में छह पॉइंट पांच प्रतिशत जस का तस छोड़ दिया गया था। ये छठी बार है जब रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया। बाईस फरवरी को इस मीटिंग का एक ब्यौरा सामने आया, जिसमें आर बी आई गवर्नर का कहना है कि अभी महंगाई के खिलाफ लड़ाई खत्म नहीं हुई है, यानी कि आने वाले समय में और कुछ बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। इस शादी के कार्ड की डी एम और एस एस पी कर रहे हैं तारीख, ऐसा क्या है खास? जी हां, गया जिले के बोध गया में एक टीका विग्रह करने वाले अशोक कुमार गिरी ने अपने छोटे भाई की शादी के कार्ड में हर्ष फायरिंग नहीं करें, साथ ही साथ चुनाव के दौरान अपना मत जरूर दें, ये संदेश खूब सुर्खियां बटोर रहा है। और वाकई में बटोरेगा क्यों नहीं, हथियार जो चलाते हैं वो भी ना चलाए जाएं, साथ ही साथ में सबसे महत्वपूर्ण चीज वोट वो दें, तो क्यों ना सब में उत्साह रहेगा। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। लोन ऐप का जाल तोड़ने के मूड में है सरकार, वित्त मंत्री सख्त। जी हां, क्यों बनाए सबसे बड़ा चिंता का विषय आपको बता देते हैं कि वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ ने बताया कि बीते दिनों में राज्यसभा में बताया गया कि गूगल ने एक साल में अपने प्ले स्टोर से करीब बाईस सौ फर्जी लोन ऐप्स को रिमूव किया है। यह ऐप सितंबर दो हज़ार बाईस अगस्त दो हज़ार तेईस के बीच में हटाए गए थे, जो लोगों के साथ में फ्रॉड कर रहे थे। ये तो वाकई में सही चीज़ की गई है, क्योंकि कई बार क्या होता था कि लोन के लिए वो आपको बहुत सारी चीज़ें आपको बता देते थे, आपके डॉक्यूमेंट्स ले लेते, आपके फ़ोन का एक्सेस ले लेते, फिर उसके बाद आपको ब्लैकमेल करके पैसा लिया जाता था। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हुई थी। उसके बाद इन लोन ऐप्स को बंद भी कर दिया गया था, जो कि एक सही निर्णय लिया गया था। आपका इसके प्रति क्या विचार है कमेंट्स में बताइएगा। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिहार में स्कूल टाइम पर टस से मस नहीं होगी नीतीश सरकार, शिक्षा मंत्री बोले सी एम के आदेश का पालन होगा।
जी हां, बिहार के विधानसभा में शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने गुरुवार को स्पष्ट किया है कि स्कूल के समय को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जो घोषणा की है उसका अनुपालन सुनिश्चित कराया जाएगा। जैसे कि आपको समय में बदलाव देखने को मिला था, जिसमें स्कूलों के अंदर जो समय बताया गया था नाइन फोर्टी फाइव से लेकर सवा चार यानी कि चार पंद्रह तक का समय रखा गया था और उसी के साथ साथ शिक्षकों को पंद्रह मिनट पहले आने की बात की गई थी, ये निर्णय लिया गया था। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। पीएम मोदी ने इशारों में दे दिया किसानों की समस्या के समाधान का यह फॉर्मूला। जी हां, आप सबको पता है एम एस पी की गारंटी की मांग को लेकर किसान आंदोलन दिल्ली कूच के लिए हरियाणा पंजाब बॉर्डर पर डटे हुए हैं। उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के अंदर किसानों और जितने भी दूध का उत्पादन करने वाले उन सबको संबोधित करते हुए कहा किसानों की आय कैसे बढ़े इसके बारे में उन्होंने बताया और साथ ही साथ में इस पर भी वो काम कर रहे हैं कि कैसे किसानों की आय को बढ़ाया जा सकता है। उसी के साथ आपको एक चीज बता दें, धान, गेहूं और गन्ना मिलकर भी डेयरी का मुकाबला नहीं कर सकते। किसानी के साथ साथ में पशुपालन, मधुमक्खी पालन और मछली पालन भी करना चाहिए। और साथ ही साथ में बता दें कि सहकारी संस्थानों को विशाल कॉर्पोरेट बनाने की तैयारी कर रहे हैं, किसान को कृष्ण उद्यमी बने इसके लिए भी काम किया जा रहा है। तो ये बहुत सी चीजें हैं जो आने वाले समय में और सुधार होने वाला है। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री मोदी जी ने बिहार को दे रहे हैं बड़ी सौगात, विजय सिन्हा ने विधानसभा में बताया। जी हां, पीएम मोदी ने काफी एक अच्छा निर्णय लेने जा रहे हैं, जिसमें पीएम मोदी गंगा में जे पी सेतु के समांतर और बक्सर में गंगा नदी पर पुल के निर्माण की आधारशिला रखेंगे। ये बिहार में विकास के ये पुल मील के पत्थर साबित होने वाले हैं। पीएम जनवरी में आने वाले थे लेकिन अभी तक आए नहीं, लेकिन हाँ अब मार्च के अंदर उनके आने की बात है, जो कि पांच मार्च को पटना में आने वाले हैं। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिजली विभाग ने चार हजार की जगह भेजा ढाई लाख का बिल, जब अनाथ बच्चों को अब खिलाना होगा खाना। जी हां, बिजली विभाग के अफसरों ने ग्राहक की गुहार नहीं सुनी। मामला राज्य की सूचना आयोग के अधिकारियों में पहुंच गया और उसके बाद हड़कंप मच गया। आयोग ने अनाथालय में जो बच्चे हैं उनको खाना खिलाने की सजा दी और उसका वीडियो भी भेजने को बोला। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिहार में धान की खरीद में हुई गड़बड़ी, जांच के आदेश, नीतीश सरकार के निशाने पर आर जे डी कोटे के पूर्व मंत्री। जी हां, महागठबंधन सरकार के दौरान बिहार में धान की जो खरीद है उसमें गड़बड़ी हुई थी। इसमें नीतीश सरकार ने अपने मंत्री प्रेम कुमार ने विधान परिषद में ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि धान की खरीद में हुई गड़बड़ी की जांच होगी और उसके बाद जो भी गलतियां हुई उसका निर्णय कुछ ना कुछ लिया जाएगा। जो, जो भी निर्णय आएगा आने वाली वीडियोज में आपको पता चल जाएगा। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। बिहार के इस ऐतिहासिक स्थल पर मिलेगी रोपवे की सुविधा, वादियों का दीदार कर सकेंगे पर्यटक। यहाँ बिहार के जहानाबाद स्थित बराबर की वादियों का जो अगर कोई भी पर्यटन अगर चाहता है कि रोपवे यानी रस्सी के अंदर लगा हुआ जो एक प्रकार से कह सकते हैं कि जो लिफ्ट होती है उस तरह का अगर कोई यूज करना चाहते हैं तो उसका दीदार कर सकेंगे और अगले तीन महीने में रोपवे सुविधा पूरी शुरू करने की संभावना बताई जा रही है। आप स्क्रीन पर देख लीजिए ताकि आपको थोड़ा सा अंदाजा लग जाए। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। रामलला ने तोड़ा रिकॉर्ड, एक महीने में दर्शन के लिए पहुंचे बासठ लाख श्रद्धालु, दान में मिले हैं इतने करोड़। जी हाँ, बाईस जनवरी को भगवान श्री रामलला का प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपूर्ण हुआ था। उसके बाद अभी और इन तीस दिनों में लगभग बासठ लाख से ज्यादा श्रद्धालु राम मंदिर में दर्शन के लिए आ चुके हैं। वहीं पे अगर बताया जाए तो दान के लिए कितना रुपया है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वहीं पे अगर बात की जाए कितना दान आया है उसके बारे में आपको बता देंगे एक महीने की अवधि के दौरान लगभग बासठ लाख लोग तो आए दर्शन में। जी हाँ, आपको बता देते हैं कि अभी तक कितना दान आ चुका है। वहीं अभी बताया जा रहा है कि भक्तों की तरफ से लगभग पचास करोड़ की राशि रामलला को चढ़ावे में यानी दान में मिली है। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। R O A R O pre परीक्षा दोबारा कराने को प्रदर्शन, आयोग ने अट्ठावन जिलों से मांगी रिपोर्ट। यू पी पी एस सी की आर ओ और ए आर ओ की प्री परीक्षा को पेपर लीक का आरोप लगाकर सैकड़ों अभ्यर्थियों ने बुधवार को दूसरे दिन भी परीक्षा केंद्र पर प्रदर्शन किया। मामले पर आयोग ने अट्ठावन जिलों से रिपोर्ट मांगी है कि सच में लीक हुआ था या नहीं हुआ था। जो भी रिपोर्ट आएगी आने वाले समय में आपको। जी हाँ, चलिए इसी के बाद बात कर लेते हैं यूपी बिहार के मौसम के बारे में। जी हाँ, बिहार के सोलह जिलों में बारिश का अलर्ट, यूपी में भी बरसेंगे बादल, अचानक बदल जाएगा मौसम का मिजाज। जी हाँ, बिहार में जो मैदानी इलाकों की तुलना में तलहटी में ज्यादा बारिश होगी चाहिए। और वहीं बात करें मोतिहारी, मधुबनी, सीतामढ़ी, रक्सौल, सुपौल, चंपारण, बेगूसराय और गया सरैया और गया में बारिश की संभावना बताई जा रही है। और वहीं पर अगर आपको बताऊं यूपी के अंदर ओलावृष्टि और बारिश से तीन लोगों की मौत हो चुकी है। जी हाँ, वाकई में, और यूपी के अंदर ओलावृष्टि देखने को मिल रही है और बारिश से तीन लोगों की मौत भी बताई जा रही है। जी हाँ, हमीरपुर के अंदर दो और जौनपुर में एक एक व्यक्ति की मौत हो गई। और ये सबसे बड़ी चीज देखने को मिली है, आधी रात के अंदर जो बारिश है ओलावृष्टि हुई उसकी वजह से ऐसा हुआ। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर। आप सबको बता देना चाहते हैं जिन लोगों को नहीं पता कि एलोन मस्क एक चीज पर काम कर रहे हैं जिसमें ब्रेन चिप को इंप्लांट करने वाला पहला ह्यूमन पेशेंट अब पूरी तरह से ठीक कर दिया गया है। जी हाँ, न्यूरोलिंक एक चिप बनाई जाएगी जो इंसान के अंदर लगाई जाएगी और उससे सोचकर माउस को चलाया जा सकेगा। वाकई में एक काफी बड़ी चीज है जो कि सच में अपने माइंड को जो सोचेंगे वो सारा का सारा कंट्रोल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे हो पाएगा। वाकई में सोचकर दिमाग घूम जाता है कि सच में क्या क्या चीजें इंप्लीमेंट हो रही है और कैसे कैसे इन्वेस्ट और क्या क्या चीजें बनाई जा रही है। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। सम्राट चौधरी ने बताया मोदी का मतलब, कहा समाज को जोड़ने में जुटे हैं पी एम। जी हां, सम्राट चौधरी ने कहा कि मोदी मतलब the master of developing India. जी हां, प्रधानमंत्री समाज को जोड़ने में जुटे हैं, भारत को वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर। अठारह मार्च को शनि के उदय होते ही पलट जाएगी इन तीन राशियों की किस्मत, करियर में होगा लाभ। जी हां, अभी फिलहाल शनि स्वराशि कुंभ अस्त में चल रहे हैं। शनि के उदित होते ही कुछ राशियों की किस्मत जाग उठेगी, करियर के साथ उनके कारोबार में भी लाभ मिलेगा। और वो कौन सी लकी राशि है मैं आपको बता देना चाहता हूं, जिसमें से पहली मेष राशि, दूसरी मिथुन राशि, तीसरी है वृषभ राशि। तो इनको काफी फायदा होने वाला है, इनकी किस्मत बदलने वाली है। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर। सोलर पैनल से सब्सिडी में मिलने वाला है काफी बड़ा फायदा, उसके लिए एक नियम तय किया गया, नए कनेक्शन पर भी सबसे कम लगेगी सब्सिडी। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर। सोलर पैनल में सब्सिडी मिलने के नियम तय, इन कनेक्शन पर सबसे कम। जी हां, पी एम सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना के तहत पचहत्तर प्रतिशत तक सब्सिडी की योजना के ऑनलाइन पंजीकरण शुरू हो गए हैं। दो किलोवाट से अधिक के लोड का सोलर पैनल लगवाने पर सरकारी छूट कम होती जाएगी। और इसके लिए आपको मैं पूरी जानकारी अगर दूं तो उसके लिए आप चेक कर सकते हो एक बार स्क्रीन पे ये दो पोर्टल दिए गए हैं जहां पे उपभोक्ताओं की योजनाओं का लाभ लेने के लिए पोर्टल है और वहीं पर पैनल लगवाने वेंडरों की सूची देखना चाहते हो तो उसके लिए ये अप्रूवल दिया गया लिंक, एक बार चेकआउट कर लीजिएगा ताकि आपको हर जानकारी अच्छे से मिल जाए। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। यूपी सरकार का बड़ा एक्शन, इन कर्मचारियों और अफसरों का नहीं होगा प्रमोशन, शासन देश भी देश भी जारी। जी हां, योगी सरकार इन दिनों एक्शन मोड में चल रही है। सरकार ने लापरवाह और काम में ढिलाई बरतने वाले अफसरों पर, जी हां, योगी सरकार इन दिनों पूरा एक्शन मोड में चल रही है। सरकार ने लापरवाह और काम में ढिलाई बरतने वाले अफसरों पर, कर्मचारियों पर नजर रखना शुरू कर दिया और योगी सरकार ने इसके लिए जो भी लोग अगर काम नहीं कर रहे हैं सही तरीके से, कुछ भी काम को ढंग से नहीं किया जा रहा है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और उनके प्रमोशन भी मुश्किल है कि उन्हें हो पाएंगे कि नहीं हो। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर, कूड़े से होगी कमाई, साफ सुथरे योग। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर के लिए। जी हां, कूड़े से होगी कमाई, साफ सुथरे होंगे यूपी के शहर, कई परियोजनाओं का शुभारंभ। जी हां, यूपी से कूड़े की कमाई होने वाली है। जी हां, यूपी के शहर साफ सुथरे करने के लिए प्लान चल रहा है। जी बी सी फोर पॉइंट zero के माध्यम से अपशिष्ट प्रबंधन के क्षेत्र में कई परियोजनाओं को शुभारंभ किया गया है, जिससे कि जो भी वेस्ट मटीरियल होगा, साथ ही साथ में जो ऐसी चीज़ें जो हमारे काम की नहीं है, उन चीज़ों के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें बनाई जाएगी, जिससे साफ सुथरा वातावरण भी हो पाएगा और हर चीज़ स्वस्थ मिल पाएगी। चलिए इसी के साथ बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर किसान आंदोलन से लेकर। जी हां, किसान आंदोलन में नई जान फूंकेंगे राकेश टिकैत, बताया छब्बीस फरवरी के लिए क्या कर रहे हैं तैयारी। जी हां, भारतीय किसान यूनियन के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत हैं, उन्होंने छब्बीस फरवरी के लिए बड़ी तैयारी कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने बताया कि समाचार एजेंसी ए एन आई को, जिसमें उन्होंने कहा कि छब्बीस फरवरी को दिल्ली की तरफ जाने वाले जो हाईवे पर ट्रैक्टर लेकर उतरेंगे और दिल्ली की तरफ बढ़ेंगे और वापस लौट आएंगे। इसी के अलावा चौदह मार्च को भी दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बड़ा प्रोग्राम करने की तैयारी चल रही है। चलिए बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर यूपी के लिए जो बोर्ड एग्जाम हुए थे टेंथ एंड ट्वेल्थ के, पहले दिन तीन लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने छोड़ी परीक्षा, जेल में भी हो रहा है बोर्ड परीक्षा का एग्जाम। जी आप सबको बता देना चाहते हैं कि यूपी बोर्ड की जो परीक्षाएं हैं, जिसमें हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं बाईस फरवरी को हुई थी और उसके बाद काफ़ी बच्चों ने एग्जाम दिया, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ इसमें से ऐसे अभ्यर्थी थे जो तीन लाख से अधिक जिन्होंने परीक्षाएं, देखा जाए तो काफ़ी सारे बच्चों ने इस बार परीक्षाएं छोड़ दी है। वहीं अगर मैं बात करूं यूपी बोर्ड का जो, तो इस बार लगभग तीन लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों ने अपनी परीक्षा नहीं दी। और सबसे बड़ी बात कि यूपी के अंदर जो परीक्षा हो रही है वो जेल में बंद कैदियों के लिए भी कराई जा रही है। इसमें पहले दिन जेल में कैदियों के लिए आठ केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन किया गया है। चलिए इसी के साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर, भाजपा यूपी कहां से और कैसे लाएगी सत्तर सीटें, आगरा से काशी तक का प्लान, हाथी की चाल पर है नजर। जी हां, भाजपा ने यूपी में इस बार सत्तर लोकसभा सीटों पर पूरा का पूरा जीत का प्लान तैयार कर लिया। भाजपा के रणनीतिकारों का मानना है यदि दलित मतदाताओं और खास तौर पर जाटवों के बीच में पैठ बना ली तो सफलताएं मिल सकती है, ऐसा उनका कहना है। चलिए इसी के बाद बात कर लेते हैं अपने यूपी के मौसम के बारे में। बारिश और ओलावृष्टि को लेकर CM Yogi का अधिकारियों को निर्देश, तुरंत मिलेगी सहायता। जी हां, यूपी के अंदर जो बारिश और ओलावृष्टि हो रही है उसके लिए CM Yogi ने काफी तैयारियां कर ली है। उसके लिए आधिकारिक क्षेत्र का भ्रमण कर राहत कार्य पर नजर रखेंगे और प्रभावित लोगों को मदद प्रदान करने का ऐलान किया जाएगा। चलिए बात करते हैं इसी के बाद अगली बड़ी खबर। अमेठी के नए घर में आज होगा प्रवेश। जी हां, स्मृति ईरानी करने वाली है अपना नए गृह में प्रवेश। उसी के लिए बीस हजार से ज्यादा लोगों को निमंत्रण भेजा गया है और सबसे बड़ी बात, पूजन शुरू हो चुका है और उसके लिए संसदीय क्षेत्र में लगभग बीस हजार लोगों को निमंत्रण दिया गया, जिसमें से आधे दर्जन से ज्यादा लोग मंत्री भी इसमें शामिल हैं। चलिए बात करते हैं इसी के बाद अगली बड़ी खबर। यूपी की एक हाईटेक नर्सरी ऐसी भी होगी जहां अपना बीज लाओ और पौधा तैयार कराओ। जी हां, किसानों की बागवानी के जरिए आमदनी दोगुनी करने के लिए बरेली में फरीदपुर ब्लॉक के मझऊ हेतराम गांव में हाईटेक नर्सरी बनकर तैयार हो गई है और हाईटेक नर्सरी में उन्नत किस्म की फल और सब्जियों के पौधे लगाए जाएंगे और सबसे बड़ी बात, उसके लिए आप पौधे तैयार भी करा सकते हैं। किसानों को पौधा तैयार कराने में जो लागत आई है सिर्फ वही ली जाएगी। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। गोरखपुर में पांच साल के अंदर शुरू हो गया नया कारखाना और एम्स। जहां केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि परियोजनाओं का शिलान्यास ही नहीं, उसे पूरा करने की गारंटी मोदी सरकार है। पीएम मोदी के साथ काम करते हुए ये संभव नहीं है प्रोजेक्ट शुरू करो और भूल जाओ। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई प्रोजेक्ट शुरू और वो कंप्लीट ना हो, मोदी जी करके ही मानते हैं। चलिए इसी के बाद बात करते हैं अगली बड़ी खबर। कुछ देर में वाराणसी पहुंचेंगे पीएम मोदी, चौदह हजार करोड़ की देने वाले हैं सौगात। जी हां, कल कई मार्गों पर रहेगा यातायात प्रतिबंधित। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी को एक बार फिर से हजारों करोड़ रुपए की सौगात देने जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात, उनका विमान नौ पैंतालीस पे बाबतपुर एयरपोर्ट पर लैंड करेगा। कल नई योजनाओं में पीएम मोदी शामिल होने वाले हैं। चलिए इसी के बाद बात कर लेते हैं अगली बड़ी खबर। यूपी के शहर में जल्द बनेगा फार्मा पार्क, योगी सरकार के मंत्री ने जारी की हैं। जी आपको बता देते हैं, बुंदेलखंड के ललितपुर में प्रस्तावित बल्क ड्रग फार्मा पार्क को विकसित करने के लिए इसका काम का श्री गणेश कर दिया गया, जिसके जरिए उत्तर प्रदेश सरकार के औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने पच्चीस करोड़ रुपए की धनराशि स्वीकृत कर धनराशि जारी करने का निर्देश कर दिया है। तो आने वाले समय में जल्द ही यह फार्मा इंडस्ट्री शुरू हो जाएगी। चलिए इसी के बाद बात कर लेते हैं यूपी के इस शहर में CM Yogi की एक हज़ार चालीस करोड़ की सौगात, बोले अच्छी सरकार और बेहतर कानून व्यवस्था से दिख रहा है औद्योगिक विकास। जी हां, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि नीयत अच्छी होती है तो परिणाम भी अच्छे होते हैं। अच्छी सरकार और बेहतर कानून व्यवस्था से ही प्रदेश में औद्योगिक विकास दिख रहा है। वो तो वाकई में आपको भी लगता है कि सुधार हो रहा है कि नहीं हो रहा, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो ये थी आज की उत्तर प्रदेश, यूपी के साथ साथ आपके बिहार की काम की खबरें। कैसी लगी आपको सारी की सारी खबरें कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हिंद, वंदे मातरम।